uttar pradesh में yogi adityanath की सरकार ने मंगलवार को विधानसभा में बताया कि उसके गठन के शुरुआत करीब दो महीने में राज्य में बलात्कार की 803 तथा हत्या की सात सौ उनतीस घटनाएँ हुई। संसदीय कार्य मंत्री सुरेश खन्ना ने प्रश्नकाल के दौरान सदन में कहा, इस साल 15 मार्च से 9 मार्च के बीच प्रदेश में हत्या की घटनाएँ सात सौ उनतीस, बलात्कार की 803, लूट की सात सौ निन्यानवे, अपहरण की दो हज़ार छह सौ बयासी तथा डकैती की 60 वारदात हुई। सपा सदस्य शैलेंद्र यादव ललाई ने यह मुद्दा उठाते हुए सरकार से एक निश्चित अवधि के दौरान हुई आपराधिक वारदात और उन्हें रोकने के लिए उठाए गए कदमों के बारे में जानना चाहा था। मंत्री ने कहा कि हत्या के सड़सठ पॉइंट सोलह प्रतिशत मामलों में कार्रवाई की गई है। वहीं बलात्कार के मामलों में यह आंकड़ा इकहत्तर पॉइंट बारह फ़ीसद, अपहरण के मामले में बावन पॉइंट तेईस प्रतिशत, डकैत के मामलों में सड़सठ पॉइंट पाँच फ़ीसद तथा लूट के मामलों में इक्यासी पॉइंट अट्ठासी प्रतिशत है। उन्होंने कहा, इसके अलावा इन मामलों में से तीन के अभियुक्तों के खिलाफ राष्ट्रीय सुरक्षा कानून की तामील की गई है। गैंगस्टर एक्ट के मामलों में 126 तथा गुंडा एक्ट के मामलों में 131 लोगों के खिलाफ कार्रवाई की गई है। ऐसे और खबरों से जुड़े रहने के लिए subscribe करें हमारा चैनल।